अब बात करते हैं तीसरा भेद, परंपरित रूपक। देखिए रूपक का तीसरा भेद लेके चलते हैं, परंपरित रूपक। परंपरित रूपक में दो रूपक होते हैं। एक रूपक के द्वारा दूसरे रूपक की पुष्टि होती है, यानी एक रूपक के द्वारा दूसरे रूपक अलंकार का वर्णन किया जाता है, उसको स्पष्ट किया जाता है। इसमें यदि पहला रूपक न हो तो दूसरे का को निर्वाह ही नहीं हो पाता है, यानी दूसरे का वर्णन नहीं हो पाता है। इसी के ऊपर अब चर्चा करते हैं। तो सीधी सी बात है, पारंपरिक रूपक दो रूपक होते हैं, एक रूपक के द्वारा दूसरे रूपक का पुष्ट किया जाता है, उसका विश्लेषण किया जाता है, उसको स्पष्ट किया जाता है। जैसे उदाहरण देखिए, जय जय गिरिराज किशोरी, जय जय महेश मुख चंद्र चकोरी। यह गिरिराज किशोरी को चकोरी, महेश के मुख को चंद्र बताया गया है। तो गिरिराज किशोरी तभी तक चकोरी है जब तक महेश के मुख को चंद्र बताया जाए, ठीक है। और महेश के मुख को चंद्र नहीं बताया जाए तब तक चकोरी का कोई महत्व नहीं है। इस प्रकार एक रूपक दूसरे के कारण है। मुख चंद्र के अभाव में चकोरी का कोई आधार नहीं है। इसी तरह अगला उदाहरण देख लो, दूसरा उदाहरण, आशा मेरे हृदय मरु की मंजू मंदाकिनी है। यहाँ दो परंपरागत रूपक है। देखिए, एक हृदय और मरु का, हृदय और मरु का, ठीक है। दूसरा आशा और मंदाकिनी का। आशा को मंदाकिनी इसलिए बताया गया है कि पहले हृदय को मरुस्थल बना चुके हैं, ठीक है। पहले देखो हृदय को मरुस्थल बनाया है या नहीं बनाया। इधर देखिए, अपन बात कर रहे थे कि जब तक हृदय को, जब तक एक उपमे, दो उपमान होते हैं, एक उपमेय को स्पष्ट करने के, उप, एक उपमान को स्पष्ट करने के लिए दूसरे का सहारा लिया जाता है। तो इस उदाहरण में देखो अपन ने हृदय को यहाँ पर मंजू बत, मरु बताया है, इसलिए आशा को मंदाकिनी बताया है, ठीक है, आशा को मंदाकिनी बताया। इस तरह से सी, एक उपमान को स्पष्ट करने के लिए दूसरे उपमान का सहारा लिया जा लिया है। तीसरा उदाहरण देखो, बाड़व ज्वाला सोती थी इस प्रणय सिंधु के तल में, प्यासी मछली सी आंखें थी विकल रूप के जल में। इसमें आंखों में मछली का आरोप रूप में जल के आरोप का कारण है। इसलिए एक रूपक, एक तो जो उपमान होता है वो कारण को प्रकट करता है, तो दूसरा जो है रूपक वो उसकी पुष्टि करता है। इसी तरह से चौथा उदाहरण देख लो, प्रेम अतिथि खड़ा द्वार पर हृदय कपाट खोल दो, इसमें भी वही परंपरागत रूपक है। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि जहां दो रूपक होते हैं, एक रूपक दूसरे का कारण बनता है, अर्थात उसकी पुष्टि करता है, वही परंपरा परंपरित रूपक माना जाता है। तो ये हुआ आपका रूपक अलंकार कंप्लीट।